नमस्कार, स्वागत है आपका अपना उत्तराखंड में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। खबरों की शुरुआत करते हैं। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत की कोरोना जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इस बात की जानकारी उन्होंने अपने ट्विटर हेंडल पर ट्वीट कर दी। फिलहाल उन्होंने खुद को आइसोलेट कर लिया है। अपनी पोस्ट में मुख्यमंत्री ने लिखा कि मैंने कोरोना जांच करवाई थी, रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, मेरी तबीयत ठीक है और लक्षण भी नहीं है। अंततः डॉक्टरों की सलाह पर मैं अपने आप को होम क्वारंटाइन कर रहा हूं। मेरा सभी से अनुरोध है कि जो लोग गत कुछ दिनों से मेरे संपर्क में आए, कृपया वह खुद को आइसोलेट कर लें। उत्तराखंड में 24 घंटे में कोरोना वायरस से 620 लोग संक्रमित हुए हैं, जबकि इस महामारी से 9 लोगों की मौत हो गई। प्रदेश के स्वास्थ्य विभाग के बुलेटिन के मुताबिक 620 नए मामले सामने आने के बाद राज्य में संक्रमितों की संख्या चौरासी हजार छह सौ नवासी हो गई है। ताजा मामलों में सर्वाधिक एक सौ चौरानवे देहरादून जिले में सामने आए, जबकि नैनीताल में 127, अल्मोड़ा में 48 और हरिद्वार में 36 मामले सामने आए हैं। बुलेटिन के अनुसार राज्य में इस महामारी से 9 और मरीजों की मौत हुई है। प्रदेश में तेरह सौ चौरासी लोगों की मौत हो चुकी है। इसके अनुसार प्रदेश में 676 लोग उपचार के बाद स्वस्थ हुए। अब तक कुल छिहत्तर हजार दो सौ तेईस लोग स्वस्थ होकर घर जा चुके हैं। उपचाराधीन मरीजों की संख्या छह हजार बासठ है। COVID-19 के 1020 मरीज राज्य से बाहर जा चुके हैं। हरिद्वार पहुंचे दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया गंगा आरती में शामिल हुए। उनके स्वागत को लेकर आप कार्यकर्ताओं ने तैयारियां जोरों से की। शाम को विश्व प्रसिद्ध गंगा आरती में शामिल होकर मां गंगा का आशीर्वाद लिया। उप मुख्यमंत्री के स्वागत कार्यक्रम और दूसरे चरण के दौरे को लेकर बहादराबाद मार्ग स्थित आरकेपुरम कॉलोनी में आम आदमी पार्टी की बैठक हुई। हरिद्वार में महाकुंभ की तैयारियां जोरों पर हैं। कुंभ मेला प्रशासन मेले को दिव्य और भव्य बनाने के लिए पुरजोर कोशिश कर रहा है। हरिद्वार की नीलधारा टापू पर इस बार भी शिविर, अस्पताल और मीडिया सेंटर बनेगा। मेलाधिकारी दीपक रावत ने नीलधार टापू का स्थलीय निरीक्षण किया। दीपक रावत ने बताया कि नीलाधार टापू पर शिविर, अस्पताल और मीडिया सेंटर बनाने के लिए जमीन को समतल किया जा रहा है और सेक्टर रोड बनाई जाएगी। यहां एंट्री के लिए दो पुलों का निर्माण होगा और चंडी घाट पुल के पास मोटर पुल और दूसरा पुल लालजीवाला से भी प्लान किया गया है। मेला प्रारंभ होने से पहले ये काम पूरा किया जाएगा। वहीं उन्होंने ये भी बताया कि इस बार कुंभ मेले में 23 सेक्टर बनेंगे, जिसमें रेलवे को अलग सेक्टर के रूप में रखा जाएगा। आइए सुनाते हैं आपको कि क्या कुछ कहा मेला अधिकारी ने।
जो प्लानिंग फेज़ हमारा था उसका अब इम्प्लीमेंटेशन फेज़ आ गया। जो प्लानिंग थी उसको मौके पे उतारा जा रहा है। अभी हम लोग चंडी टापू पे हैं। इसमें मुख्यतः दो तरह के काम होने हैं। एक तो जो ज़मीन है उसका समतलीकरण होना है, दूसरा जो अलग-अलग उसके अंदर संपत्तियां बनेंगी, चाहे वो टेंट्स हों, चाहे अस्पताल हों, चाहे मीडिया सेंटर हों, तो उनकी सेक्टर रोड्स बनती हैं, उसको तय किया जा रहा है। और इसमें एक और काम ये है कि जो अप्रोचेज हैं इन सेक्टर्स की, एक तो आप सामने देख रहे हैं कि एक बड़ा सा पुल बन रहा है जो मोटरेबल होगा, उसके अलावा एक एंट्री लालजी वाला से भी यहाँ की प्लान की गई है। इसी तरह से सभी सेक्टर्स में ड्रेसिंग लेवलिंग के काम चल रहे हैं ताकि वहाँ पे जो फैसिलिटीज़ देनी है वो समय रहते हुए बन जाए। देखिए, कुल मिला के हमारे तेईस सेक्टर हैं, इसमें हमने एक और सेक्टर जो है रेलवेज़ का जोड़ा है तो चौबीस हो गए हैं। और इसमें हमने कोई एरिया पुराना ख़त्म नहीं किया है, कुछ एक जगहों पे हमने दो सेक्टर्स को जोड़ते हुए एक तरह से प्रपोज किया है और एरिया उतना ही रखा है।
फिल्म द कश्मीर फाइल्स की शूटिंग इन दिनों पहाड़ों की रानी मसूरी में चल रही है, जिसके लिए बॉलीवुड अभिनेता अनुपम खेर अपनी पत्नी किरण खेर के साथ मसूरी आए हुए हैं। वे मसूरी की सुंदर वादियों का आनंद ले रहे हैं। शूटिंग से कुछ पल पहले निकलते ही अनुपम खेर मसूरी घूमने निकल पड़े। वहीं अनुपम खेर मशहूर अंग्रेजी लेखक पद्मश्री पद्म भूषण रस्किन बॉन्ड के घर पहुंचे और उनको उनके द्वारा लिखित किताब your best day is today उनको भेंट की और उनकी अच्छी सेहत की कामना की। रस्किन बॉन्ड ने भी अपनी autobiography lone fox dancing Anupam Kher को भेंट की और उनके उज्जवल भविष्य की कामना की। उन्होंने कहा कि वह चाहेंगे कि अनुपम खेर लगातार बड़े पर्दे पर नजर आते रहें। अनुपम खेर ने कहा कि रस्किन बॉन्ड से मिलकर आज उनका दिन बेहतर और अच्छा हो गया। अनुपम खेर कैंपटी रोड स्थित वॉक पर गए और कैंपटी रोड स्थित सेमवाल रेस्टोरेंट पर रुके। वहां उन्होंने चाय का आनंद लिया। बता दें कि पहाड़ों की रानी मसूरी में द कश्मीर फाइल्स की शूटिंग पिछले एक हफ्ते से मसूरी के विभिन्न लोकेशंस पर शूट की जा रही है। अब तक की फिल्म की shooting Mall Road Park State Sister Bazaar Radha Bhavan में हो चुकी है। 20 दिसंबर को मसूरी छावनी परिषद के सिस्टर बाजार में शूटिंग होनी है। बता दें कि द कश्मीर फाइल फिल्म कश्मीरी पंडितों की कहानी पर आधारित है। फिलहाल अपना उत्तराखंड में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए Newz World India के साथ। धन्यवाद।